अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में Saudi Arabia की कुछ ज़रूरी और बड़ी खबरें आप लोग के साथ शेयर करने वाला हूं। आज की इस वीडियो में दो काफ़ी अच्छी News आई है सऊदी हुकूमत की तरफ से। इसके अलावा भी और News है जिसे मैं आप लोग के साथ में शेयर करने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें ताकि पूरी जानकारी आप लोगों को मिले। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को भी इसे लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाली अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। तो सबसे पहली News जो है वो ईद की छुट्टी को लेकर के है। मलिक सलमान की तरफ से ये कहा गया है कि स्कूलों में और यूनिवर्सिटियों में, मदरसों में इनकी जो छुट्टी रहेगी वो 22 अप्रैल से ही शुरू हो जाएगी। पहले इन्होंने 26 अप्रैल से कहा था, लेकिन इसको 4 दिन बढ़ा दिया है, यानी छुट्टी 4 दिन की और बढ़ाने की वजह से ये छुट्टी 22 अप्रैल के बाद से ही शुरू हो जाएगी। इसमें एक चीज़ का फ़ायदा ये होगा कि जो हमारे हाउस ड्राइवर भाई लोग हैं उनको थोड़ी सी राहत मिल जाएगी, क्योंकि रमज़ान के महीने में सुबह सुबह बच्चों को स्कूल छोड़ना, फिर उनको वहाँ से वापस लेकर के आना, तो इससे थोड़ा उनको राहत मिल जाएगा। वहीं दूसरी तरफ जो लोग कंपनी में काम करते हैं, मौससे में काम करते हैं, उनके लिए कहा गया है कि 29 रमज़ान यानी 30 अप्रैल के बाद से उनकी छुट्टी शुरू होगी, यानी 30 अप्रैल तक काम करना है। 30 अप्रैल के बाद से 4 दिन के लिए ईद की छुट्टी उनको दी जाएगी, जिसमें उन्होंने एक चीज़ और कही है कि अगर आपकी हफ्ते वाली छुट्टी ईद की छुट्टी से टकरा जाती है तो उस छुट्टी के बदले कंपनी या कफील को या तो ईद के बाद या ईद से पहले एक छुट्टी आपको देनी पड़ेगी। इसके अलावा जो दूसरी News है वो मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स की तरफ से है। जैसा कि अभी 2 दिन पहले एक News आया था कि मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स की तरफ से एक सर्कुलर जारी किया गया था, उसमें जो है जो Huroob वाला कानून है उसमें कुछ बदलाव किए गए थे। तो उसी से रिलेटेड एक News और आई है जो कि काफ़ी अच्छी News है। तो जैसा कि मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स ने ये कहा था कि अब कोई भी कफील किसी वर्कर के ऊपर अगर Huroob लगाएगा तो पहले उसकी जांच की जाएगी कि वो Huroob सही है या गलत है। तो इस कानून को इन्होंने लागू कर दिया है। मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स की तहकीकात में ये पाया गया है कि वर्कर अपने ड्यूटी पर मौजूद है, काम कर रहा है, कफील के पास है और कफील ने उसका Huroob लगा दिया। वजह यह बताई गई है कि वर्कर का कफील के ऊपर या तो हिसाब निकल रहा है, उसका हक हुकूक निकल रहा है, कफील उस चीज़ को देना नहीं चाहता, जिसकी वजह से वर्कर के ऊपर कफील Huroob लगा दिया है। और दूसरी वजह, वर्कर का इकामा एक्सपायर हो गया है, कफील उसको बनवाना नहीं चाहता, उसकी वजह से उसके ऊपर Huroob लगा दिया है। इसके अलावा वर्कर में और कफील में किसी बात को लेकर के, किसी झगड़े को लेकर के अगर वर्कर कफील के ऊपर कोई केस कर दिया है, कंप्लेन कर दिया है, तो वहाँ पर भी कफील गुस्से में आकर के वर्कर के ऊपर Huroob लगा दिया है। इसके अलावा एक बहुत ही इम्पोर्टेंट जानकारी उन्होंने बताई है कि इस तहकीकात में ये भी पता चला है कि बहुत सारे वर्कर ऐसे हैं जो अपना कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म होने के बाद में दूसरी जगह दूसरी कंपनी में अपना कफाला लेना चाहते हैं, लेकिन मौजूदा कफील मौजूदा कंपनी उसको कफाला नहीं देना चाहती, जिसकी वजह से भी उसके ऊपर हुरूब लगा दिया गया है। तो इस तरह के जितने भी हुरूब लगाए गए हैं सबको अमान्य कर दिया गया है, रद्द कर दिया गया है। तो ऐसे लोग जो Saudi Arabia के अंदर काम कर रहे हैं और वो ये जानते हैं कि हमारे ऊपर गलत हुरूब लगा हुआ है, तो आप तुरंत जाकर के मकतब अमल में इस चीज़ का कंप्लेन करें। और जो लोग ऐसे हैं कि उनके ऊपर जो हुरूब लगा है वो सच्चा हुरूब है, वो भाग गए थे उसके बाद उनके ऊपर हुरूब लगा है, तो उनके लिए कोई नया कानून नहीं है, उनके लिए वही पुराना कानून है कि उन्हें पकड़ा जाएगा तो डिपोर्ट कर दिया जाएगा, या तो वो अपने कफील से मिल करके बातचीत करके मामले को सुलह करा के अपना हुरूब हटवा सकते हैं, बाकी इसके अलावा दूसरा रास्ता नहीं है। इसके अलावा Saudi Arabia की एक और News है जिसे मैं आप लोग को बता देना चाहता हूं। देखिए, सबक News के मुताबिक तबूक के अंदर अबू राका से तीन किलोमीटर दूर एक वादी है, यानी पहाड़ी एरिया है जिसका नाम है रातिया, और वो थोड़ा घूमने फिरने वाली जगह है। तो वहाँ पर एक सऊदी शहरी घूमने के लिए गया था और पता नहीं कैसे वो जा करके दो पहाड़ों के बीच में जो है जाके फंस गया, जिसको निकालने की कोशिश जो है तकरीबन 24 घंटे से की जा रही थी। तो फिलहाल उसे सही सलामत वहां से निकाल लिया गया है। इसके अलावा Saudi Arabia की एक News मैं आप लोग को और बता दे रहा हूं। देखिए, आज Saudi Arabia के अंदर एक News आई है कि पिछले हफ्ते में जो पॉइंट ऑफ सेल होते हैं, जो स्पेन मशीन के जरिए जो लोग ख़रीदारी करते हैं अपना कार्ड स्वाइप करके, उसके ज़रिए 9.9 अरब रियाल की ख़रीदारी की गई है, यानी तकरीबन 10 अरब रियाल की ख़रीदारी लोगों ने स्वाइप मशीन के ज़रिए स्वाइप करके की है। बाकी जो कैश परचेसिंग करते हैं या ऑनलाइन से जो है क्रेडिट कार्ड के ज़रिए करते हैं, उसका रिकॉर्ड इसमें नहीं दिया गया है। ये है पॉइंट ऑफ सेल की बात हो रही है कि मतलब स्वाइप मशीन के ज़रिए जो स्वाइप करके जो पेमेंट हम करते हैं उसकी बात की गई है। तो ये थी आज Saudi Arabia की कुछ ज़रूरी News जिसे मैंने आपके साथ शेयर कर दी। जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सिलेक्ट कर लीजिए ताकि हमारे आने वाली अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। इसके अलावा अगर किसी का कोई सवाल है तो कमेंट कर सकता है, या मेरे INSTAGRAM का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है तो वहाँ से जाके मुझे फॉलो कर सकता है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।